तो हेलो गाइस वेलकम टू मैं न्यूव लोग में आप सभी का स्वागत है तो आज हम आए है फरीदवाद की मंडी और आपको दिखाएंगे फरीदवाद की मंडी काफी जादा बड़ी है तो आपको मंडी में घूमके भी दिखाएंगे और अभी तो फिलाल देख सकते हैं और देख सकते हुआ इधर मंडी लग रही है यहां पॉना खाल कि यहां है यहां पर छलते है फे जाल से और अनभा करें है तो यह देख सकते हो फिलाल में आते हैं काफी दूर से सेव और इदा देख सकते हो इन में भी सेव लगे हुए हैं काटून में और जी देखिए और गाड़ी उदर हैं काफी ज्यादा तो इन से उतार रहे हैं और gagner अवर यहां से लोग भी खरीद रहा काफी जयादा बेख आलब और यूब खरीदने बारी मीने बढ़ भाएं तो फिर थेल के ले जाते है हैं मंडी चेहसं पार हमोद सकती हो अमरूद ऑम्रोई देखे से काफी जाधा पी रहे हैं अब फिलाल में सकते हो च्याब काफी dress की सब्सक्राइब पेड़ पेसे तूटके दोस्तों हमने एंटर कर लिया सब्जी यहां सब्जी काफी जाद विक्ति है तो देख सकते हैं फिलाल में ठेलों में सब्जी लग रही है और आपको दिखा रहे हैं यहां को दिखाएंगे में देख सकते हैं मूली जाथ नए सुनदर है और अनिदर लग यहां मैं गोव ही लग तरेलिक सकते हैं तो दोस्तों इदर देख सकते हैं लोकी वी हम पर लगी हुई है और लोकी के रेट बताएंगे कितने रुपे किलो भी कि कहीं 12 रूपे किलो लोकी आपे फिलाल जाल है और इदा देखिए बैगन में काफी ज़्यादा है और इदा देखिए कार्टून वारी भी लोगी यहां पे थोड़ी बची है और जहीं पर हमने अपनी लोगी लगाई थी तो हमारी तो बिख चुकी है भी फिलाल में खुरें और कठेक सकते काफी जादा कठेक और और लिएखीं पैकर करके कठेकर को बेशते हैं जाओ है ऊथे काफी जयादा विकता और इनके से और कभी आना तो परिदाबाद अची if Heard ai ऑफD और यह पारक भी है तो हम पारक में देखने जा रहे हैं कैसा पारक यहां पर फजीदवाद में और आपको भी दिखाएंगे कितना बड़ा पारक है देखो जो थेले वाले होते हैं लेंसे लगाते हैं नहीं राष्टेमें नहीं मिलती है मंडी पे कोट व обяз अधा में तो दोस्तों तो फिलाल देख सकते हैं जिवारक हर कॉनसा कौन' काफी लोगोंको पता हो और काफी लोगों को नहीं पता है तो कंद करके बतान कौन सा फल ये तो देखने में तो काफी अच्छा लग रहा थो खाने भी अच्छा ही होगा तो दोस्तों पारक में तो पहुंच चुके हैं और फरीदावाद मंडी के पीछे पारक है और काफी जादा बड़ा पारक बना हुआ यह देखिए तो इसमें घुमने में तो काफी जादा टेम लग जाएगा तो हम थोड़ा बहुत ही आपको दिखावाएंगे और आप को दिखाएंगे जहां पर काफी जादा बड़ा सुम्रिंग कूल बना हुआ है अभी तो फिलाल में इसमें पानी नहीं है तो काफी जादा बहां से और आप बहां तक देख सकते हो काफी जादा इसमें जब गर्मियों को टेम में पानी रहता तो यहां पर काफी लोग नहा सबसे अच्छा बंकी मंकी बंदर है है जो सबसे बंकी और देख सकते हैं और रास्ता भी और पारक काफी जा दंद कशार है और उपर यहां पहरवा पर देथज सकते हों और काफी जादा करता मौसा अलेजाउ़ है काफी हमें सोच है यहां डोल के आति आते हैं पारक पास नंहीं है तो तो दोस्तों अभी यहां पे यह दो पेड़ थे और काफी जादा अच्छे पेड़ लग रहे थे देखने में तो यहां पे हम घुमने के लिए पारक महीं है तो फिलाल नाम तो हमको नहीं पता है इस पेड़ का क्या नाम है पत देखने में काफी जादा अच्छे लग रहे है यह देखिए और इन पर फल भी लग रहा है आपको दिखाते हैं तो कुछ इस पिरकार से फल है इनके और देखिए पत्ते काफी जादा अच्छे हैं देखने में और अभी हमने दूर से देखा तो देखने में काफी सुन्दर लगा था छोटा सा पेड़ है और अभी फिलाल म अगरा खिशबाते हैं